नमस्कार दोस्तों 12,460 shikshak bharti में लखनऊ बेंच में होने वाली सुनवाई की कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ निकल कर आई हैं, वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप चैनल के कम्युनिटी टैब में जाकर व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसे आप ज्वाइन कर लें। वहां पर आप हर तरह की बात चैनल के माध्यम से कर सकते हैं और आपको वहां से आसानी से जानकारी भी दी जा सकती है। तो तुरंत उस लिंक पर ज्वाइन करें और वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। आज शनिवार को 4 जनवरी की जो सप्लीमेंट्री लिस्ट है वो जारी होनी थी। यहाँ पर पूरा प्रयास किया गया टीम के माध्यम से, दिन भर कोर्ट में सभी लोग रहे और ये मोहित कुमार जी की पोस्ट है। तो उसके बाद केस केस को लिस्ट कराने की बात करी गई, पूरी यहाँ पर रखी गई, लेकिन केस लिस्ट नहीं हो पाया क्योंकि सप्लीमेंट्री जारी नहीं हुई। आज मुख्य जो न्यायाधीश हैं उनकी सप्लीमेंट्री नहीं हुई, इसलिए केस लिस्ट नहीं हुआ चार को। फिर उन्होंने कहा है कि पहले ही पाँच जनवरी के लिए एक अर्जेंसी एप्लीकेशन फाइल यहाँ पर कर दी गई है, जो अभी तक लिस्ट नहीं है। जैसे ही लिस्ट आएगी वहाँ पर आपको दिखेगा कि पाँच जनवरी को अर्जेंसी एप्लीकेशन फाइल की गई है। साथ में पाँच जनवरी को एक एप्लीकेशन लिस्ट कराने के लिए भी फाइल की गई कि मतलब सुनवाई भी हो और अर्जेंसी एप्लीकेशन, दो तरह की यहाँ पर आप समझ सकते हैं फाइल की गई है। अर्जेंसी एप्लीकेशन से भी आपको यहाँ पर जानकारी मिलेगी और सुनवाई होगी तब भी वहाँ पर आपको निर्णय देखने को मिलेगा। उसके बाद इसी पोस्ट में जब आगे देखते हैं तो कहा है इन्होंने कि पाँच जनवरी को मुख्य न्यायाधीश सर की बेंच सप्लीमेंट्री लिस्ट जैसे ही जारी होगी तो अपनी अपील भी लिस्ट रहेगी। मतलब दो तरफ से प्रयास है कि अर्जेंसी एप्लीकेशन और अपील भी साथ में लिस्ट हो, जिससे केस की सुनवाई किसी भी तरह से जनवरी में हो सके और इस भर्ती का निस्तारण हो और सभी जीरो Janpad, इक्यावन Janpad जिस तरह के अभ्यर्थी हैं उन सभी को नियुक्ति मिल सके। तो एक अच्छा प्रयास है टीम के माध्यम से, आप सभी को जल्द ही नियुक्ति मिलेगी। अगली अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए।